एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। CUET PG 2023 के पेपर को, पॉलिटिकल साइंस के पेपर को हम लोग एनालाइज करने वाले हैं। पेपर देखिए सच में टफ था इस बार का, लेकिन जितना टफ बताया जा रहा था कि नहीं बिल्कुल भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, ऐसा कोई बात नहीं। अगर आपने ठीक ढंग से पढ़ा होगा, अगर आपने क्वेश्चन में टाइम इन्वेस्ट किया होगा समझने में, थोड़ा कॉमन सेंस लगाने में, और साथ ही साथ अगर आपने एक गुड डिसीजन लिया होगा कि नहीं ये क्वेश्चन थोड़ा आउट ऑफ रेंज है, इसको छोड़ देते हैं, क्योंकि देखिए अच्छे स्टूडेंट्स के साथ हुआ क्या है, उनके क्वेश्चन ठीक ठाक सही हुए हैं, लेकिन उन्होंने ये डिसाइड करने में गलती कर दी कि हमें छोड़ना क्या है। नेगेटिव मार्क्स वाले जो आपके पेपर होते हैं, इसमें ये बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि आपको छोड़ना क्या है, वरना आप सब टिक लगा दीजिएगा तो आप देखिएगा आपके बहुत सारे नेगेटिव भी हो जाएंगे, आपका बहुत सारा मार्क्स चला जाएगा। तो ऐसा हुआ है बहुत सारे लोगों के साथ और हुआ होगा मुझे जहां तक लगता है, वरना पेपर टफ होने के साथ साथ उसको बनाया भी जा सकता था। क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। The reservation of a state bill for assent of president is a discretionary power of the governor. ये मैंने CUET PG बैचेस में 2023 के बैचेस में बताए हैं। 1 सितंबर से हमारा 2024 के लिए भी बैच शुरू हो रहा है, एडमिशन प्रोसेस जारी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी रीजन असर्शन का आप क्वेश्चन करते हैं, ये तो उसमें because लगाने की भी जरूरत नहीं है, तो कॉमन सेंस का है। लेकिन रीजन असर्शन के क्वेश्चन में बीच में because लगाते हैं। Because लगाने में अगर रीजन असर्शन में कोई अगर मेल दिखता है तो ऑप्शन नंबर ए टिक करते हैं। अगर रीजन असर्शन दोनों ही सही है और दोनों में मेल नहीं है because लगाने के बाद, तब ऑप्शन बी टिक करते हैं। वरना फिर देखते हैं, पहले तो डिसाइड करते हैं रीजन असर्शन सही है कि गलत है। तो असर्शन तो हमारा बिल्कुल सही है, क्योंकि गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर होता है कि वो कोई भी स्टेट बिल को जो है वो प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए रिजर्व कर सकता है, जिसका मैंने क्रिटिसिज्म भी किया था अपने क्लास में जब मैं बैच पढ़ा रहा था। और यहाँ रीजन लिखा हुआ है कि article this could be achieved through amending article 156 of the Indian constitution. जहां तक मैं समझ पा रहा हूँ और सोच पा रहा हूँ अभी के टाइम में कि जो आपका reservation of a state bill by the governor है फॉर the president, ये मेरे ख्याल से आर्टिकल 200 201 के आसपास में है, ये दोनों में इसके बारे में लिखा हुआ है। तो 156 आर्टिकल यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये तो कोई काम का ही नहीं, तो ये तो हमारा रीजन ही गलत हो गया। तो आंसर होगा हमारा A is true but R is false, this is the correct answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 में हम लोग चलते हैं। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए यहाँ स्टेट सोवरेनिटी पर क्वेश्चन पूछा है, कॉन्सेप्ट और लॉजिक से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ध्यान से पढ़ते हैं। सोवरेनिटी का आपको मतलब पता है ना कि आपके ऊपर कोई इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर ना हो। देखिए जो आपके ग्लोबल कंसर्न है, जैसे मैं आपका इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम हो रहा है, पैंडेमिक से लड़ने का अभी समस्या चल रहा है, हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया, क्योटो प्रोटोकॉल साइन किया, बहुत सारे प्रोटोकॉल्स हमने किए, बहुत सारे इंटरनेशनल लॉज हमने बनाए।
तो क्या जो ये इंटरनेशनल लॉ है, जो क्योटो प्रोटोकॉल है, जो ग्लोबल कंसर्न से रिलेटेड है, क्या ये स्टेट के एक्सटर्नल सोवरेनिटी को चैलेंज नहीं करता है? क्या स्टेट पर कोई प्रेशर नहीं बनाता है? क्या स्टेट के डिसीजन को ये अफेक्ट नहीं करता है? तो करता तो है ना। आज क्योटो प्रोटोकॉल का अगर इंडिया पार्ट है तो उसको मानना पड़ेगा ना क्योटो प्रोटोकॉल का जो भी उसमें आपके क्लॉजेस दिए गए हैं। ऐसा तो नहीं कि इंडिया उसको जो है नजरअंदाज कर देगा। तो ये जो स्टेटमेंट कह रहा है कि जो ग्लोबल कंसर्न के जो आपके इश्यूज हैं ये आपके चैलेंज नहीं करते एक्सटर्नल सोवरेनिटी को, ये तो गलत बात है, ये तो चैलेंज करते हैं एक्सटर्नल सोवरेनिटी को। सभी देशों को साथ में मिलकर जो है सोचना पड़ता है उसके बारे में, और कभी-कभी जो है वो डिसीजन भी लेना पड़ता है, उनके मन के हिसाब से डिसीजन ना हो फिर भी लेना पड़ता है। तो सोवरेनिटी तो कॉम्प्रोमाइज हो गई। Such issues can not bring multilateral pressure on the decision making of the state. अब ऐसे मैंने अभी ही बताया कि ऐसे इश्यूज जो है इससे डिसीजन प्रोसेस जो स्टेट का है वो अफेक्ट करता है, तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। तो ए और बी तो गलत हो गया, तो जहां जहां ए बी है उसको काट दीजिए, ये भी गलत हो जाएगा। जहां जहां ए है उसको काट दीजिए, ये भी गलत हो गया। बी भी गलत था तो बी वाला भी कट जाएगा, तो ऑप्शन नंबर टू बच जाएगा। अब इसको पढ़ लेते हैं एक बार। Human right movements affect the policy of the internal security of states. बिल्कुल सही बात है, ह्यूमन राइट मूवमेंट से स्टेट को जो है ये इंश्योर करना पड़ता है कि उनके यहाँ जो है लोगों को ह्यूमन राइट्स मिले, राइट, उनके पॉलिसी में इस चीज को इंक्लूड करना पड़ता है। तो ये सी ऑप्शन सही हो गया। Human rights issues are also deployed by the state to influence the each other decision. बिल्कुल सही बात है, हम अमेरिका को क्रिटिसाइज करते हैं, राइट, और अमेरिका को इन्फ्लुएंस करते हैं कि आपके यहाँ ब्लैक्स को ह्यूमन राइट्स नहीं दिए जा रहे हैं, वो हमें कहते हैं कि मुस्लिम्स को आप ह्यूमन राइट्स नहीं दे रहे हैं, तो ये भी सही स्टेटमेंट है। तो टू ट्वेंटी सेवन का आंसर हो गया। ये एकदम बहुत आसान सा क्वेश्चन है। The power of Supreme Court of India to decide dispute between the center and states falls under original jurisdiction में आता है। ये तो बड़ा जो है आसान सा क्वेश्चन था। अब इसमें देखिए एडवाइजरी जुरिडिक्शन जो है वो आर्टिकल 143 में दिया हुआ है। अब ये जो पढ़ा ही नहीं होगा सुप्रीम कोर्ट उसको कहाँ से समझ में आएगा? तो ये आंसर अगर गलत करके आएगा तो बोलेगा कि पेपर टफ था। पेपर कैसे टफ है मेरे भाई, पेपर कैसे टफ है? है टफ, लेकिन जितना बोल रहे हैं उतना भी टफ नहीं है। अब यहाँ पे देखिएगा, मैंने थॉमस पोगे के ग्लोबल जस्टिस के बारे में बताया था अपने क्लास में। ग्लोबल जस्टिस और इंटरनेशनल जस्टिस दोनों को मैं डिफ्रेंशिएट भी कर रखा था। मैंने बताया था कि ग्लोबल जस्टिस में ह्यूमन बींग्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस मिलता है और इंटरनेशनल जस्टिस जिसको चार्ल्स ब्लिट्ज ने दिया है उसमें स्टेट को ज्यादा प्रोमिनेंस मिलता है। तो इसमें आप देखिएगा, theorist of global justice argue that the human beings, human beings को पहले रखा गया है and the state are the central to any theory of justice. तो सबसे पहले किसको इंपॉर्टेंस दिया? ह्यूमन बींग्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल हमारा सही है। अब थॉमस पॉगे यहाँ पे कहते हैं यहाँ देखिए स्टेटमेंट पढ़िए और थोड़ा सा सोचिए लॉजिकल दिमाग लगा के। Thomas Pogge rejected the existence of the institutional pre condition. जब तक आपका इंस्टीट्यूशन जो आपका ग्लोबल लेवल पर है, जब वहीं पे ऐसे नियम कानून नहीं रहेंगे जो जस्टिस को प्रमोट करते हैं, तब तक ग्लोबल जस्टिस कहाँ से आएगा। तो थॉमस पॉगे तो कहते थे कि सबसे पहले जो हमारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस है उसको जस्ट बनाना पड़ेगा। अगर आपको ये पता भी नहीं है फिर भी आप खुद पढ़ के देखिएगा स्टेटमेंट को, तो आपको इतना जरूर समझ में आ रहा होगा कि लिखा हुआ है कि थॉमस पॉगे रिजेक्ट कर देता है, कहता है कि इंस्टीट्यूशनल प्री कंडीशन नहीं चाहिए जस्टिस के लिए, मतलब इंस्टीट्यूशन में हमें जो है फेयरनेस नहीं चाहिए जस्टिस के लिए। तो ऐसा पॉसिबल है? ऐसा थॉमस पोगे क्यों रिजेक्ट करेगा इस चीज को? ये कॉमन सेंस की बात है। तो इसमें आपकी थोड़ी अंग्रेजी ठीक होनी चाहिए, अगर आपने इसको नहीं भी पढ़ा होगा तो आप फिर भी सही कर लेंगे। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि थॉमस पॉगे एक्सेप्ट करता है कि सबसे पहले इंस्टीट्यूशनल प्री कंडीशन चाहिए, हमारे जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशन है उसमें फेयरनेस होना चाहिए, तब ग्लोबल लेवल पर जस्टिस आएगा। और उसके लिए वो चेंजेस लाने के लिए कहता है आपका सिक्योरिटी काउंसिल और तमाम बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में। तो इसका हो जाएगा कि एक सही है और दो गलत है, तो option number one is correct, two is incorrect, तो ये सही हो गया इसका। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, कौन सा ऑफिशियल एक्टर नहीं है? तो पॉलिटिकल पार्टी को तो आरटीआई से भी बाहर रखा गया है, तो पॉलिटिकल पार्टीज हो जाएगा, बाकी judiciary, executive, administrator, IAS, IPS सब पब्लिक पॉलिसी में ऑफिशियल एक्टर्स होते हैं। ओके, ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। प्लेटो का थ्योरी ऑफ जस्टिस में जो रूलर है उसके पास क्या होता है? तो उसके पास आपका गोल्ड जो है, गोल्ड से उसको कंपेयर किया है, राइट, सिल्वर से कंपेयर किया है किसको? जो सोल्जर्स है, जो वॉरियर है। ब्रॉन्ज से प्रोड्यूसर क्लास को, वर्कर क्लास को कंपेयर किया है, आयरन से किसी को नहीं कंपेयर करता। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। अब उसके बाद ये मैंने, अगर आपने सेमेस्टर फाइव में भी मेरा वीडियो देखा होगा तो मैंने ये बताया था आपको, यहाँ पे because लगाइएगा तो state is individual writ large, तो बिल्कुल सही बात है, स्टेट जो है इंडिविजुअल रिट लार्ज है, क्योंकि स्टेट में सभी वो गुण पाए जाते हैं जो कि एक इंडिविजुअल में है, पर वो बड़े लेवल पर पाए जाते हैं, तो ये रीजन है। तो because लगाकर दोनों स्टेटमेंट को देखिएगा तो दोनों में एकदम आपको तुक जो है मिलता हुआ दिखेगा। तो स्टेटमेंट नंबर ए इसका ऑप्शन हो जाएगा, both A and R correct and R is the correct explanation of A. According to Plato, the state is the individual writ large because the virtues found in an individual are found in the larger form in the state. बिल्कुल सही बात है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में, अरे भाई सौ का तो एग्जाम भी ना देते हैं आप लोग, है कि नहीं?
सौ में बहुत सारे मेरे ख्याल से एक दो लोगों ने दिया था, उनका नाम भी आया था शायद लिस्ट में हमारे बैच से, तो इसका न्यू दिल्ली आंसर हो जाएगा। सौ तो न्यू दिल्ली में है। अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करें, फिर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की बात करें, या फिर आप बात करें आईसीसी की बात करें, तो सबका हेडक्वार्टर हेग में है, right. The international court of justice का हेडक्वार्टर द पीस पैलेस जो हेग में पड़ता है, जो नीदरलैंड्स में है। अब यहाँ पर जिन्होंने भी आंसर किया है इन्होंने ब्रुसेल्स आंसर किया है, तो आप ये बताइए। अब आगे हम लोग चलते हैं चौंतीस पैंतीस नंबर क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए ये दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, और थोड़ा सा भी आपको आइडिया हो तो आपको समझ में आ जाएगा। पार्टी अलायंसेस सिंस 1990s, 1990s में आप देखिएगा तो कॉलिशन एरा का टाइम पीरियड है। कॉलिशन एरा 1989 से ही शुरू हो जाता है, या जिसको पोस्ट कांग्रेस पॉलिटी कहते हैं योगेंद्र यादव। तो मिस्टर योगेंद्र यादव जिसको पोस्ट कांग्रेस पॉलिटी बोल रहे हैं, उसमें आप देखिएगा तो टेरिटोरियल कॉम्पिटिबिलिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आइडियोलॉजिकल कॉम्पिटिबिलिटी को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। इसीलिए आप देखिएगा कि जो अलायंसेस है दो अलग-अलग विचारधारा के पार्टीज में आपको देखने को मिलेगा। जैसे लेफ्ट और बीजेपी एक साथ आकर सपोर्ट करते हैं आपके उस समय के अलायंस को, तो लेफ्ट और बीजेपी का तो बिल्कुल विचारधारा नहीं मिलता, लेकिन साथ में आए वो लोग टेरिटोरियल कॉम्पिटिबिलिटी के नाम पे। फिर एआईडीएमके डीएमके देखिए उनका आइडियोलॉजी बिल्कुल अलग है, वो टेरिटोरियल कॉम्पिटिबिलिटी जो है कॉम्पिटिबिलिटी के नाम से कोई कांग्रेस के साथ अलाइन हुआ, कोई बीजेपी के साथ अलाइन हुआ। तो ये तो एकदम आसान सा बात है, आप समझ गए। अब जब यहाँ पे लिखा ही हुआ है कि नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद जितना भी अलायंस हुआ है वो टेरिटोरियल कॉम्पिटिबिलिटी पर ही हुआ है, ये बताया हुआ है वहां पे। तो यहाँ पे आगे लिखा हुआ है कि बीजेपी अलायंसेस ऑफ 1998 इतना सारा जो डेट दिया हुआ है, नॉट टेरिटोरियल कॉम्पिटेबल। वो टेरिटोरियल कॉम्पिटेबल क्यों नहीं रहेगा? बीजेपी भी तो टेरिटोरियल कॉम्पिटेबिलिटी के नाम पे ही तो अलायंस बनाने के लिए सोची होगी। ऐसा तो नहीं कि जब टेरिटोरियल कॉम्पिटेबिलिटी का युग चल रहा है तो उस समय बीजेपी कुछ और फंडा लगाएगी, है ना। तो ये तो दोनों आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये आंसर हो जाएगा one is correct, two is incorrect. अब ये मैं कह सकता हूँ कि ये टफ क्वेश्चन था, ये जिसको आता होगा उसी को आता होगा, वरना नहीं आप लोग कर पाइएगा। तो ये मैं एक इसको टफ कंसिडर कर रहा हूँ, इसका आंसर होगा next step in strategic partnership. तो ये टफ क्वेश्चन है, नो डाउट अबाउट दैट। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। फ्रीडम ऑफ कॉन्साइंस ये आर्टिकल नंबर 25 में आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद protection of interest of minorities, तो इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज का जहां तक बात है ये 29-30 में आपको देखने को मिलेगा, 29 और 30 में आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद ये जो चिल्ड्रन वाला है कि इनको फैक्ट्री में काम नहीं करने देना है, ये जो आपका राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है जिसमें विमेन के ट्रैफिकिंग को रोका गया है, तो वहां पे ये आ जाएगा, है ना, आपका 23-24 में आ जाएगा ये दोनों।
आर्टिकल में रिलेटेड है इससे दिया हुआ, और ये जो कन्विक्शन वाला जो दिया हुआ है आर्टिकल ट्वेंटी में दिया हुआ है, राइट, प्रोटेक्शन। तो आप देखिए सबसे पहले आर्टिकल कौन सा आएगा, तो आर्टिकल ट्वेंटी आ जाएगा यहाँ से, आर्टिकल ट्वेंटी के बाद फिर ये वाला आ जाएगा, तो डी सी और फिर उसके बाद ए होगा और बी होगा। तो ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर होगा। अब देखिए जिन्होंने भी किया है वन टिक किया है, तो कैसे इसको कह सकते हैं बताइए। फिर उसके बाद जो फर्स्ट डिमिलिटे जो डिलिमिटेशन कमीशन है, डिलिमिटेशन कमीशन जो है ना वो कंस्टिट्यूएंसी को बढ़ाने के लिए क्रिएट होता है, क्योंकि पॉपुलेशन जब जब हमारे कंट्री का इंक्रीज करता है तो लोकसभा में सीट और राज्यसभा सॉरी लोकसभा और राज्यसभा में सीट बढ़ाई जाती है, इनफैक्ट विधानसभा में भी सीट बढ़ाई जाती है। तो डिलिमिटेशन कमीशन वही काम करता है। डिलिमिटेशन कमीशन जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो है अंतर्गत होता है, उसमें जो है सुप्रीम कोर्ट के जजेस लोग का भी रोल होता है, लेकिन वो आपका प्रेसिडेंट के ऑर्डर से होता है। हर एक काम प्रेसिडेंट के नाम पे किया जाता है, आप ये चीज जानते हैं ना। तो प्रेसिडेंट के नाम से ये भी होगा, पहला वाला भी जो है वो प्रेसिडेंट के ही आपका ऑफिस के अंडर जो था इसको आपका किया गया था। फिर उसके बाद ये वाला जो क्वेश्चन है ये मैंने पहली बार देखा तो ये मुझे थोड़ा सा टफ नजर आया, लेकिन थोड़ा सा सोचने के बाद अगर आप देखिएगा कि पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग को कब सेंसर किया गया होगा, कब ऑपोजिशन को बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा होगा, जब इमरजेंसी लगा था तो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग को सेंसर कर दिया गया था इंटरनल इमरजेंसी के दौरान, जो कि इंदिरा गांधी ने लगाया था 1975 से 77 तक। तो एक ही बार ऐसा हुआ है, तो इसका आंसर वंस हो जाएगा। ओके, फिर उसके बाद ये बहुत ही आसान क्वेश्चन अब देखिए, यंग इंडिया इंडिया में था, हरिजन इंडिया में था, हिंद स्वराज उनके बुक का नाम है, इंडियन ओपिनियन आंसर हो जाएगा, तो 40 का आपका सी हो जाएगा। ओके, उसके बाद हम देखते हैं कि not the form of authoritarian rule. अरे भाई इससे आसान क्या आएगा, डायरेक्ट डेमोक्रेसी है। फिर थॉमस हॉब्स के बारे में बहुत बार मैंने अपने लेक्चर्स में भी बताया है, वीडियोस में भी बताया है कि थॉमस हॉब्स सोवरेनिटी को कैसे डिफाइन करते हैं। वो एब्सोल्यूट सोवरेनिटी को प्रिफर करते हैं। वो जो है उनके सोवरेनिटी के कॉन्सेप्ट को आप देखिएगा तो उनको बोला जाता है monoistic theory of sovereignty, monopoly रहेगा सोवरेनिटी के ऊपर। तो मोनोपोली यहीं पे लिखा हुआ है, कोहर्सिव पावर है सिंगुलर रूलर का, एक ही रूलर का, तो यही आंसर हो जाएगा। तो इसमें भी कोई बड़ा तीर नहीं मारना था। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। अब देखिएगा तो रॉबर्ट मिशेल जो है आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की के बारे में बात करता है, तो यहीं से टिक कर दीजिए, बाद में नहीं भी पढ़िएगा फिर भी काम चल जाएगा। अब यहाँ पे आप देखिएगा जो मॉरिस डुवर्जर है ये कहता है कि जहाँ पे सिंपल आपका जहां first past the post system होगा, जिसको single simple majority single ballot system भी कहा जाता है, ओके, एसएमटीपी सिस्टम। तो जहां पे आपका first past the post system होगा वहां टू पार्टी सिस्टम होगा, क्योंकि उन्होंने अमेरिका और यूके का एग्जाम्पल लिया था। इंडिया इस कैटेगरी में फिट नहीं बैठता। उन्होंने कहा था कि जहां प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होगा वहां पे आपका मल्टी पार्टी सिस्टम देखने को मिलेगा, पर इंडिया में यहाँ सिंगल बैलेट सिस्टम ही है, सिंपल मेजोर सिंपल मेजोरिटी वाला, फिर भी यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम है। तो मॉरिस डुवर्जर का जो लॉ है, जिसको डुवर्जर लॉ कहते हैं, इनका बुक का नाम पॉलिटिकल पार्टीज है, तो ये इंडिया पे लागू नहीं होता, लेकिन इनका स्टेटमेंट तो सही है, क्योंकि डुवर्जर लॉ का पहला स्टेटमेंट ही यही है, जहां सिंपल मेजोरिटी देखने को मिलेगा वहां पे आपका टू पार्टी सिस्टम होगा। अमेरिका और यूके का उन्होंने एग्जाम्पल दिया था, तो दोनों स्टेटमेंट आपका सही हो गया। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, ये सब हमने अपने बैच में डिस्कस किया था। अब जिनका पेपर है उन्होंने इसको आंसर ही नहीं किया, इसका मतलब उन्होंने क्लास ही नहीं अटेंड किया था। मैं इनका पेपर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि उनको थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। तो यहाँ reform reformist ecology, reformist ecology मैं इसको टफ क्वेश्चन मान के चलूंगा। जो रिफॉर्मिस्ट इकोलॉजी होता है ना, अगर आपने पढ़ा होगा तब आप कर लेंगे, वरना नहीं पढ़े होंगे तो फिर आप नहीं कर पाइएगा इसको। तो रिफॉर्मिस्ट इकोलॉजी के बारे में डीयू में भी जब अगर आपका एडमिशन होता है तो डिटेल में पढ़ना होगा। एक आपका टर्म होता है एंथ्रोपोसेंट्रिज्म। तो जो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म है वो मानता है कि हर एक चीज जो है ना मनुष्य के लिए ही है, पेड़ पौधों का इस्तेमाल मनुष्य के लिए होना चाहिए, हर एक जानवर मनुष्य के लिए है। जबकि देखा जाए तो अगर आप देखिएगा तो बाकी भी जितने जीव जंतु हैं और पेड़ हैं वो भी एक स्पीसीज है एक मानव के तरह। तो मानव कोई खास नहीं है, मानव भी उनकी तरह ही एक जीव है, लेकिन अपने आप को बड़ा सुपीरियर समझता है। तो रिफॉर्मिस्ट इकोलॉजी जो है ना, कहते हैं कि इकोलॉजी को इसलिए हमें प्रोटेक्ट करना है ताकि हमारा फायदा हो सके। तो इसको हम लोग कहते हैं आपका शॉलो इको इकोलॉजी, मतलब सतही इकोलॉजी का ये बात कर रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। इसको मैं टफ क्वेश्चन कंसिडर करके चल रहा हूँ क्योंकि ये आता होगा तभी कर पाएगा, वरना नहीं कर पाएगा, इसमें कोई डाउट का बात नहीं है। ओके, ये सुपर इजी क्वेश्चन मैं मान के चलूंगा क्योंकि प्रियम्बल मैंने डिटेल में पढ़ाया था, और डिग्निटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का है देगा प्रियम्बल में, मतलब एकदम कॉमन सेंस का बात है, तो आंसर हो जाएगा। पूछा है कि कौन सा प्रियम्बल में नहीं है हमारे, तो वही हो जाएगा। अब यहाँ पे ट्रू अबाउट रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, ये मैं थोड़ा सा टफ मान के चलूंगा, पर इसको किया जा सकता था। अब देखिए यहाँ पे हम लोग निकाल कैसे सकते थे, गलत ऑप्शन पकड़िए। Simple majority means more than half of those voting, तो ये तो सही है।
Blocking minority reflect a situation where the minority is able to prevent a proposal from passing, ये भी ठीक लिखा हुआ है, जैसे मुस्लिम लीग जो है ब्लॉक कर देते थे सारे प्रोविजंस को, ओके, जो ऑगस्ट ऑफर के द्वारा लाया गया था, बाकी जो क्रिप्स मिशन के द्वारा लाया गया था, तो ये सब चीज़ों को, ओके। फिर उसके बाद एब्सोल्यूट मेजोरिटी आप देखिएगा तो absolute majority means more than the half of those entitled to vote, तो ये भी सही दिया हुआ है, मोर देन हाफ, ये भी मैंने अपने क्लास में पढ़ा रखा था, तो सही तो हो गया, ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, तो ये तो ऑप्शन कभी होगा नहीं डी और ई वाला, ए बी और सी दोनों ही सही, ती, आ, तीनों ही सही है, तो ए बी सी इसमें है, ए बी सी इसमें है, अच्छा ये तीनों में से कोई भी हो सकता है अभी भी। ओके, अगला ऑप्शन पढ़ते हैं। Qualified majority demonstrate more than a simple majority which is typically two third majority. ये क्वालिफाइड मेजोरिटी ईयू में चलता है, मैंने पढ़ाया नहीं था अपने क्लास में, इसको मैं होल्ड पे रखता हूँ थोड़ी देर। Okay, concurrent majority indicates the largest number of vote but not the necessarily a majority. Concurrent majority में मेजोरिटी तो जो है वो होता ही है, मेजोरिटी क्यों नहीं होगा कंकरेंट मेजोरिटी में? कंकरेंट मेजोरिटी में होता क्या है कि हर एक सब ग्रुप में हम लोग मेजोरिटी देखते हैं, हर एक सब ग्रुप में, ओके, हर एक सब ग्रुप में अगर हम लोग मेजोरिटी देखें तो उसको कंकरेंट मेजोरिटी हम कहेंगे। देखिए ऐसे देखा जाए ना तो ये भी स्टेटमेंट हमको ठीक ही लग रहा है, क्योंकि देखिए लॉजिकली अगर आप समझिएगा तो मान लेते हैं कि दस लोग हैं टोटल मिला के, ओके, चलिए ना एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए सौ लोग हैं, ओके, सौ लोग हैं तो ये ग्रुप में दस लोग था, ये ग्रुप में जो है आ, इसमें भी दस लोग था, इसमें जो है वो बीस लोग मान लेते हैं, इसमें तीस लोग मान लेते हैं, इसमें जो है कितना हो गया बीस तीस पचास, पचास बीस सत्तर हो गया, सत्तर इसमें पंद्रह मान लेते हैं, और सत्तर और पंद्रह हो गया आपका पचासी, और इसमें भी पंद्रह मान लेते हैं, तो इसका मेजोरिटी कितना हो गया, इसका मेजोरिटी छः हो जाएगा, इसका मेजोरिटी छः होगा, इसका मेजोरिटी ग्यारह होगा, इसका मेजोरिटी जो है ये आपका हो जाएगा सोलह के आसपास में, इसका मेजोरिटी जो है ये हो जाएगा आपका चौदह सोलह के आसपास में, सॉरी सॉरी इसका मेजोरिटी आठ के आसपास में होगा, इसका भी आठ के आसपास में। देखिए होता क्या है ना कंकरेंट मेजोरिटी की हर एक सब ग्रुप में मेजोरिटी आना चाहिए। मान लीजिए हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये सिख है, ये क्रिश्चियन है, तो कोई भी प्रपोजल आया तो हर एक सब ग्रुप को देना चाहिए। हिंदू को अगर मंजूर है कि नहीं, अगर मेजोरिटी हिंदू को मंजूर है तो पास हो जाएगा, मेजोरिटी मुस्लिम को मंजूर है, इसी तरह से सिख ईसाई को दीजिएगा, जो राष्ट्रियंस को दीजिएगा, पारसीज को दीजिएगा। ओके, जो राष्ट्रियंस और पारसीज एक ही बात है वैसे। तो I hope आपको समझ में आ गया ये चीज़। तो यहाँ पे अब जोड़ते हैं, छः छः बारह हो जाएगा, बारह और दस, बारह और दस आपका हो गया बाईस, एक तेईस, तेईस और छः हो गया उनतीस, उनतीस और दस उनचालीस हो गया, उनचालीस और आठ, उनचालीस और आठ आपका सैतालीस हो गया और आठ। ये भी स्टेटमेंट जो है ना जी, ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि देखिए कंकरेंट मेजोरिटी जो है ना उसमें नेसेसरली मेजोरिटी तो आएगा ही, अगर सब अपना मेजोरिटी देगा तो अंत में मिलाएगा तो सबका मेजोरिटी आ जाएगा। तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया, ई भी गलत है, तो ये भी काट दिए फिर, तो बच क्या गया हमारे साथ, ई भी गलत है, ए बी सी सही है। देखिए अब ऑप्शन या तो ए होगा या तो मतलब या तो ए होगा या तो सी होगा, ये दोनों में से कोई ऑप्शन है वन या थ्री में से। अब वन या थ्री में से आपका ऑप्शन है तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, क्वेश्चन मैं थोड़ा सा डिफिकल्ट ही मान के चलता हूँ। तो 46 का अगर मैं यहाँ आपको बताऊं तो क्वालिफाइड मेजोरिटी ईयू में चलता है, ईयू में लगभग लगभग 65% आपका क्वालिफाइड मेजोरिटी में देखने को मिलता है, तो इसीलिए डी भी सही है आपका, तो ऑप्शन ये सब आपका सही हो जाएगा। ओके, तो मेरे ख्याल से ये भी टफ क्वेश्चन है, मैं मानूंगा। ये क्वेश्चन देखिए देखने में है टफ, लेकिन ये अगर आपने मेरे क्लास से को सही से अटेंड किया है, थोड़ा सा लॉजिक लगाएगा बन जाएगा। देखिए एंथोनी स्मिथ का जो है आ, मैंने आपको पढ़ा रखा है, जहां तक मुझे याद आ रहा है मैंने एंथोनी डी स्मिथ का पॉलीसेंट्रिक आपका पढ़ाया है, पॉलीसेंट्रिक नेशनलिज्म के बारे में, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। पॉलीसेंट्रिक नेशनलिज्म जो है वो एथनिसिटी के साथ जुड़ा हुआ है, तो एथनो सिंबोलिज्म का आपका हो जाएगा बी का थ्री। बी का थ्री कहाँ पे दिया हुआ है, ये ऑप्शन हो जाएगा, ऐसे भी बन गया ये। एक तो आपको आता था ना। फिर मॉडर्निज्म का आप देखिएगा तो अर्नेस्ट गेलनर जो है ये बोलता है कि मॉडर्निज्म पर जो है नेशनलिज्म आया है, तो इसका ये हो जाएगा। तो इससे भी आप देखिएगा तो इसमें तो दो कंफ्यूज हो जाएगा थ्री और फोर में से, लेकिन दो आपको पता है तो फोर आप निकाल कर ले आइएगा। प्राइमोर्डियलिज्म के बारे में जो है वो बात करता है आपका आप, आपका वाल्कर कॉर्नर। ओके, उसके बाद आपका जो पेरेनियलिज्म है, पेरेनियलिज्म के बारे में एड्रेन हैस्टिंग बात करता है। ओके, तो इसमें से बस एक आपको पकड़ना था, ये भी सही हो जाता, तो इसको भी मैं टफ नहीं कंसिडर करके चलूंगा। थोड़ा सा लॉजिक, थोड़ा सा कॉमन सेंस का क्वेश्चन था, मुझे लगता है बहुत लोगों ने बना लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। हेबियस कॉर्पस का मतलब होता है टू हैव द बॉडी, बस एक ही आप देखिए ना, ढूंढिए पहले, ए का थ्री, तो ए का थ्री है तो यही हो जाएगा, बी का टू एक बार मिला लीजिए, मेंडामस तो वी कमांड होता है, हो गया, आगे पढ़ने का भी जरूरत नहीं है इसमें।
उसके बाद देखिए यहाँ पे ये भी इजी क्वेश्चन मैं मान के चलूंगा। रजनी कोठारी जो है, देखिए पार्था चटर्जी के बारे में आपने पढ़ा होगा इस, तो इन्होंने नेशनलिज्म ये सब के बारे में लिखा है। ओके, आपने जॉन हैरिस के बारे में कुछ पढ़ा ही नहीं होगा। और ऐसे भी आप अगर आप देखिएगा जो ब्लॉक कैप, जो कैपिटलिज्म का कॉन्सेप्ट है, राइट, ये सब जितनी भी चीजें हैं रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ने दिया है। तो जो इंटरवेंशनिस्ट स्टेट था वहां से इंडिया जो है वो एक रेगुलेटरी स्टेट बन गया। तो इसके बारे में किसने बात किया है? Rudolf and Rudolf. इसमें अगर आप छांटिएगा तो ये एलिमिनेट कर लीजिएगा। यहाँ पे इन्होंने कास्ट पॉलिटिक्स के बारे में ज्यादा बात किया है और जॉन हैरिस को आपने पढ़ा ही नहीं है, तो जो आप नहीं जानते हैं वो ऑप्शन हो, वो काफी रेयर चांस होता है। ओके, तो ये भी आप काट लीजिएगा, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। और ऐसे भी आपने पढ़ा होगा इसके बारे में। फिर उसके बाद देखिए इसमें ना, इसमें मुझे किसने बोल दिया क्रिएशन ऑफ बॉस्निया। बॉस्निया भाई एक देश है, Bosnia and Herzegovina. Bosnia and Herzegovina बना था 1992 के आसपास में, कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद, जब बाल्कनाइजेशन का प्रोसेस हुआ था। तो किसी ने मुझे एक क्वेश्चन लिख के भेजा था, तो वहां पे बॉस्निया की पता नहीं क्या लिखा था, तो मैंने गलती से उसको आंसर बता दिया ये वाला। ये बॉस्निया नहीं लिखा हुआ है भाई, ये कंट्री का नाम नहीं है बॉस्निया, ये लिखा हुआ है आपका बिजोनिया। जो बिजोनिया जो है ना, ये आपका एक इवेंट होता है 1947 के आसपास में। ओके, ये जर्मनी से ही रिलेटेड है, तो ये कोल्ड वॉर से रिलेटेड ही है। ओके, इसमें अगर आप देखिएगा तो स्विस कैनाल भी कोल्ड वॉर से रिलेटेड है, no doubt at all. Okay, लेकिन अगर हम इसको बड़े गौर से देखें तो कोल्ड वॉर से रिलेटेड मतलब जिसके, जिसमें यूएस और यूएसएसआर का डायरेक्ट टसल हो, इस चीज को देखा जा रहा है। तो इसीलिए ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा नेशनलाइजेशन ऑफ स्विस कैनाल 1956 वाला, जिसको अब्देल नसेर गमाल ने किया था और इजिप्ट में किया था स्विस कैनाल का नेशनलाइजेशन। ये भी कोल्ड वार में इसको पॉलिटिसाइज किया गया था, इजिप्ट का साथ यूएसएसआर दे रहा था। लेकिन देखिए ये जो बिजोनिया वाला इवेंट है ना, ये डायरेक्टली कोल्ड वार से जुड़ा हुआ है। तो ये भी आप देखिएगा तो ये भी क्वेश्चन बन सकता तो था, बन सकता था, बट मैं इसको थोड़ा टफ के साइड में मान के चलूंगा। अब ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन आपका आउट ऑफ, मतलब आप समझिए कि आउट ऑफ रेंज है। ये क्वेश्चन मुझे भी नहीं पता। ये क्वेश्चन अगर आप देखिएगा कैसे इंसान क्रोनोलॉजी लगाएगा। देखिए यहाँ से आप, यहाँ से आप ले सकते हैं एक, जैसे यहाँ बी बी दो दिया हुआ है ना, तो ऐसा में ना ज्यादा यही चांस रहता है कि बी से एंड करेगा, तो या तो टू या तो थ्री होगा। आप थोड़ा पढ़ के देखिए, पढ़ के देखिए, थोड़ा सा आइडिया लगेगा आपको। तो टू पढ़िएगा तो डी ऑप्शन दिया हुआ है, the civilization is such that one, मतलब टू और थ्री में से कोई ऑप्शन होगा। अब इसका क्या ऑप्शन है वो तो मुझे नहीं पता, बट इस तरह से पैटर्न रहता है। तो मैं बहुत साल से नेट वेट दे रहा हूँ, बहुत बार क्वालिफाइड हूँ, तो मुझे पता है कि कैसे ऑप्शन ऑप्शन रहता है। बट टू थ्री में से ही कुछ होगा, इसका मुझे कंफर्म नहीं पता।
तो एक क्वेश्चन आप छोड़ सकते थे, ये क्वेश्चन छोड़ सकते हैं या एक रिस्क ले सकते थे तुक्का वाला मे बी। इसका ऑप्शन मैं देख के बताता हूँ, इसका ऑप्शन दिया हुआ है, इसका ऑप्शन है सी, मतलब थ्री है इसका। ओके, ये बड़ा ही जो है आसान क्वेश्चन है, गार्बेज कैन मॉडल पढ़ा रखे हैं क्लास में, माइकल कोहेन का है। आ, जो डिरॉर है फादर ऑफ पब्लिक पॉलिसी कहा जाता है, Frederick Taylor scientific management, James Anderson भी पब्लिक पॉलिसी से ही रिलेटेड है। ये भी अगर आप क्वेश्चन देखिएगा तो देखिए दो तो एलिमिनेट कर लीजिएगा। चार्ल्स टेलर के बारे में हम पढ़ाए थे, चार्ल्स टेलर कहता है कि आपका जो स्टेट है वो युद्ध करता है और युद्ध जो है स्टेट बनाता है। ये आपका जो यू, जो यूरोप में रेवोल्यूशन हुआ है उसके बारे में भी लिखता है। जो क्विंटन स्किनर है, क्विंटन स्किनर जो है ये आपका मैकियावेली से जुड़ा हुआ है, क्योंकि मैकियावेली के जितने भी आपके राइटिंग्स होते हैं उसको कलेक्ट करता है, दुनिया के सामने रखता है। तो इसमें से ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर में से कुछ आंसर हो सकता है। तो दो तो आप एलिमिनेट कर लिए ना, अब ये दो में से आप एक टिक कर सकते हैं, तो थ्री और फोर में से। State of nature as a society is self interested competitive individual. थोड़ा सा अगर आप लास्की के बारे में जानते होंगे तो लास्की ने ज़्यादा जो है डेमोक्रेसी पर लिखा है, लास्की ने सोवरेनिटी पर लिखा है अगर आप देखिएगा। ओके, और सेबाइन, जॉर्ज सेबाइन लास्की, लास्की ने थोड़ा पॉलिटिकल थ्योरी पर भी लिखा है। तो ज़्यादा चांस होगा सीबी मैकफर्सन इसका आंसर हो, मतलब थ्री फोर में से कुछ एक हो सकता है। ओके, तो इसको देखा जाए तो इसमें ज़्यादा चांस है आपका थ्री फोर में से कुछ भी एक हो सकता है। अगर मुझे जाना होगा तो मैं सीबी मैकफर्सन के साथ जाऊंगा। ओके, अब हम फिफ्टी फोर ऑप्शन को देखते हैं। ये तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। Five principle of peaceful coexistence known as Panchsheel is one of the fundamental principle of India's foreign policy. ये सेमेस्टर सिक्स में पढ़े होंगे, एकदम सही बात है। Providing equal space is one of the five principle of Panchsheel. क्या वाहियात सा बात लिखा है, कहाँ प्रोवाइडिंग इक्वल स्पेस उसमें लिखा हुआ है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी सोवरेनिटी के बारे में दिया हुआ है, इंटरफेरेंस जो, जो इंटरफेरेंस है उससे रोकता है, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के बारे में बात करता है, म्यूचुअल इक्वालिटी का बात करता है, म्यूचुअल बेनिफिट का बात करता है। ये तो ये सब चीजें हैं। तो इसमें फिर से आपका ऑप्शन हो जाएगा थ्री, क्योंकि ए ट्रू है, आर आपका फॉल्स है। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था अगर आप देखिएगा तो। अब हम आ जाते हैं फिफ्टी फाइव में। डायरेक्ट डेमोक्रेसी, एथेनियन डेमोक्रेसी है, सबको जानता है, एथेंस में था। इस, जो एथेंस और स्पार्टा है, तो एथेंस में ही आपको डायरेक्ट डेमोक्रेसी देखने को मिलेगा, प्लेटो ये सब के टाइम में, अरिस्टोटल के टाइम में। तो ये तो आसान क्वेश्चन था फिफ्टी फाइव। उसके बाद अब फिफ्टी सिक्स पर चलते हैं। फिफ्टी सिक्स आपको पता है कि टू ट्वेंटी सिक्स आर्टिकल बड़ा फेमस आर्टिकल है, हाई कोर्ट के रिट्स के बारे में बात करता है। हाई कोर्ट के पास जो है वाइडर जुरिडिक्शन होता है फंडामेंटल राइट के रिट को जो है वो लगाने का। ओके, अब ये क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन बहुत आसान है। इसमें से देखिए अब जो जानते हैं उसको टिक लगाइए। रूसो जनरल विल के बारे में बात किया है, लॉक लिमिटेड गवर्नमेंट के बारे में बात करेगा, ये तो आपको पक्का पता है। अब क्या बच गया, सेल्फ प्रिजर्वेशन। तो सेल्फ प्रिजर्वेशन के बारे में अगर आप देखिएगा तो हॉब्स बात करेगा, है ना, हॉब्स बात करेगा सेल्फ प्रिजर्वेशन। दो तरह का आपका इंस्टिंक्ट रहता है। अगर आप ये दोनों भी पकड़ लिए कि लॉक का लिमिटेड गवर्नमेंट है, रूसो का जनरल विल, तो डी का टू हो जाएगा, तो डी का टू, तो ये दो ऑप्शन है, तो ये तो गया, ये तो गया, कि, क्योंकि डी का, अच्छा नहीं सॉरी, ऊपर में भी डी का टू लिखा हुआ है, सॉरी एक मिनट, तो डी का टू हो गया। लॉक का है फोर, माने सी का फोर है, डी का टू सी का फोर, तो सी का वन है, तो ये तो गया, सी का फोर, ये ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि इसमें तो सी का वन है। अब ऐसे भी देखिएगा तो वन का थ्री हो जाएगा आपका, और ये आपका हो जाएगा हॉब्स का सेल्फ प्रिजर्वेशन। तो आंसर हो गया। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, मैं इसको बहुत इजी मान के चलूंगा। जो आपके जजेस हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, उनको कौन इलेक्ट करता है, ये क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए रिकमेंड जो है ना, रिकमेंड करता है नाम को सिक्योरिटी काउंसिल, लेकिन इलेक्ट उसको करता है जनरल असेंबली। ओके, तो इसमें ना देखिए काफी आपका देखिएगा तो ये पूछा है कौन इलेक्ट करता है, तो देखिए भूमिका तो दोनों का रहता है, इनफैक्ट बोलूं तो दोनों का भूमिका रहता है। ओके, तो जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल दोनों हो सकता है। ओके, लेकिन मतलब ये हमको ठीक नहीं लग रहा है ये ऑप्शन, ये ऑप्शन इसलिए हमको ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि अगर आप देखिएगा पूछा जाए कि जजेस को कौन रिमूव करता है, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को या हाई कोर्ट के जजेस को, तो आंसर प्रेसिडेंट ना करेंगे जी कि पार्लियामेंट एंड प्रेसिडेंट ऑप्शन में दिया रहता है। अरे पार्लियामेंट का भी तो अहम भूमिका रहता है, लेकिन जो रिमूव है वो तो प्रेसिडेंट ही करता है ना। तो ये क्वेश्चन को जो है ये ड्रॉप कर देना चाहिए, ये मेरा मानना है, क्योंकि जनरल असेंबली भी इज नॉट रॉन्ग आंसर. अगर आप देखिएगा एट द एंड तो जनरल असेंबली में वोटिंग ये सब सारा कुछ हो रहा है ना, आप जितने भी जजेस को वहां चुन रहे हैं, राइट, दलबीर सिंह भंडारी हमारे यहाँ से हैं। ओके, तो ये तो मुझे नहीं लगता कि ये इसका ऑप्शन थ्री दिया हुआ है आंसर की में, बट ये देखिए हो सकता है आंसर, अगर मैं थेथराई करूंगा तो बिल्कुल हो सकता है, राइट। लेकिन कोई स्टूडेंट उतना क्यों सोचेगा कि रिकमेंड कौन कर रहा है, इलेक्ट कौन कर रहा है, उतना कौन सोचता है, जनरल असेंबली। वैसे देखा जाए तो ऐसे में तो सब में कॉन्ट्राडिक्शन आने लगेगा हर एक क्वेश्चन में। अगर पूछ देगा कि चीफ जस्टिस को कौन रिमूव कर सकता है, तो पार्लियामेंट और प्रेसिडेंट दोनों दिया रहे, तो पार्लियामेंट भी तो उसके पास भी तो पावर है ना, वही इनिशिएट करता है सभी चीजों को, तब जाके प्रेसिडेंट बाद में रिमूव करते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। बहुत आसान सा बुक है। Letter concerning tolerance John Locke, discourses on the origin and the foundation of inequality Rousseau, Rousseau, Machiavelli का पूछ रहा है, डिस्कोर्सेस ऑन लेवी, तो वन हो जाएगा। उसके बाद ईयर ऑफ फॉर्मेशन दिया हुआ है 1967, यूएन का आपका 24 अक्टूबर 1945, सार्क का 1985 राजीव गांधी के टाइम, यूरोपियन यूनियन का 1993 में मैच जो मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी होता है, और आ, नाम जो है आप मान के चलिए कि पहला इसका जो समिट होता है 1961 में होता है। वैसे नाम में देखिएगा तो नाम को फाउंड कर दिया गया था 1955 के बांडुंग कॉन्फ्रेंस इंडोनेशिया में ही, फिर भी उतना मैटर नहीं करेगा। देखिए ना इसको, तो नाम हो जाएगा तो ई से शुरू होना चाहिए ये, अच्छा सॉरी पहले से ना क्रोनोलॉजी, तो पहले तो यूएन आ जाएगा, मैंने बी आ जाएगा, तो बी आ जाएगा तो ये तो गया, ये तो गया, तो बी आ गया सबसे पहले। 45 के बाद क्या आएगा, 61 आएगा, तो बी के बाद आना चाहिए आपका डी, तो बी के बाद पैंतालीस, पैंतालीस के बाद इकसठ आएगा, तो पैंतालीस बी के बाद ई आना चाहिए, तो बी के बाद ई है तो सही है, ई के बाद ए आना चाहिए, ठीक बात है, ए के बाद सी आना चाहिए, सी के बाद आपका डी आना चाहिए, तो ये सही ऑप्शन है। तो ये आसान क्वेश्चन था, मैं बहुत आसान मान के चलूंगा इसको। ये क्वेश्चन देखिए टफ है, इसमें भी आप आइडिया लगा सकते हैं। आइडिया ये लगा सकते हैं कि फिर से देखिए तो लास्ट में दो सी लिखा हुआ है, तो देखिए आंसर तो टू और थ्री में से ही कुछ होने वाला है, क्योंकि इसी तरह से ऑप्शन ही दिया रहता है, लास्ट में क्लू दे देता है, तो या तो टू होगा या तो थ्री होगा, ये दोनों में से कुछ होने वाला है, ये तो पक्की बात है। अब होगा कौन उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। इसको बनाया जा सकता है, गांधी जी वाला ज्यादा ही टफ था, इसको ये ना ये थोड़ा इंग्लिश से ज्यादा रिलेटेड है, इसको अगर आप देखिएगा पढ़िएगा तो इंग्लिश का जंबल सेंटेंसेस जैसा है। जैसे देखिएगा डी से, in social production of life men enter into definite relations, in social production of life men enter into definite relation, okay ये फिर पढ़िए B option, the relation are the relation. अब देखिए यहाँ रिलेशन के बारे में बात किया कि डेफिनेट रिलेशन में एंटर करता है, और आगे लिखा हुआ है कि ये जो रिलेशन होता है ये उसको अब डिफाइन कर रहा है जो है रिलेशन को, कहते हैं ना कि लॉर्ड राम, और लॉर्ड रामा के बारे में फिर बाद में लिखते हैं, तो ये ज्यादा इंग्लिश से रिलेटेड है। ओके, ये आपको मेन इंग्लिश का क्वेश्चन है, ये आपको पॉलिटिकल साइंस का कम क्वेश्चन है, तो इसका तो मिल गया आंसर मेरे को। बी से तो शुरू होगा नहीं, the relations are indispensable and independent of their will, ये दिया हुआ है ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी शुरुआत ही कैसे हो जाएगा उससे कि जो रिलेशन, पहले रिलेशन के बारे में बात कीजिएगा ना कि ये रिलेशन क्या है कैसे है, तब ना बोलिएगा कि ये रिलेशन इनडिस्पेंसिबल है इंडिपेंडेंट है, तो ये तो होगा नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। ये ये भी मैं बोलूंगा कि इसको लॉजिक से बनाया जा सकता था, आसान क्वेश्चन मान के चलेंगे। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे, यहाँ पे फिर से देखिए आप क्लू ले सकते हैं, है ना। क्लू अगर आप लीजिएगा तो क्लू में इसको देखिए, आप देखिएगा ना तो इसमें स्टेटमेंट ऑर्डर, ये क्वेश्चन ऑर्डर में सजाने बोल रहा है, इसमें कोई जंबल सेंटेंस नहीं है, यहाँ जंबल सेंटेंसेस है, इसको कर सकते थे, इसको नहीं कर सकते हैं रविंद्रनाथ टैगोर वाले को, इसको रहने देते हैं, इसका आंसर हम आपको बाद में बता देते हैं। ओके, 62 का ये आसान सा क्वेश्चन है, कौन सा टैक्स जो है यूनियन लिस्ट में नहीं आता है? तो कॉरपोरेशन टैक्स आता है, इनकम टैक्स भी आता है, जो कैपिटल होता है कंपनी का उस पर भी टैक्स लगता है, कैपिटेशन टैक्स जो है ये आपका यूनियन लिस्ट का हिस्सा नहीं है तो कैपिटेशन टैक्स आ जाएगा। आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की कौन देता है? तो रॉबर्ट मिशेल देता है। आसान सा क्वेश्चन है, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। जस्टिस एज रिक्विटल, इसमें छांटिए ना जी, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी कोई जीवन में नहीं होगा। अनइक्वल एक्सचेंज समीर अमीन दिया था, डिपेंडेंट एक्सचेंज जो है ये भी आपका समीर अमीन से और जो है ये आपका एजी फ्रैंक से जुड़ा हुआ है। तो ये सब कैसे होगा? ये सब तो मीनिंग ही कन्वे नहीं कर रहा है, एकदम ऑड वन आउट है आपका फेयर एक्सचेंज, तो ये ऑप्शन हो गया। ऐसे क्वेश्चन बना सकते हैं। Guild socialist theory, guild socialist theory किस बारे में बात करता है? गिल्ड सोशलिज्म, जो गिल्ड होते हैं और एक Fabianism, guild socialism, guild socialism GDH Cole guild socialism को देता है ना। तो इंडस्ट्रीज में जो है वो गिल्ड्स होने चाहिए, ट्रेड यूनियन होने चाहिए। प्रोटेक्ट इंडिविजुअल फ्रॉम टेरेनी, तो ये तो नहीं होगा। टेरिटोरियल डेमोक्रेसी को तो बिल्कुल नहीं करता, तो ये दोनों काट दीजिए। ऑप्शन वन होगा या तो ऑप्शन थ्री होगा। Advocates community of feeling based on the economic interest, community of feeling based on economic interest. Guild जो है वो इंडस्ट्रीज में भी होता है, राइट। एक कम्युनिटी की अगर हम बात करें तो guild is you know community guild जो है वो गिल्ड आपका मोर और लेस कम्युनिटी के तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड है नहीं, तो इसका मेरे ख्याल से आंसर होना चाहिए advocate the industrial democracy. Okay, तो इसका आंसर वन लेके चलते हैं क्योंकि इंडस्ट्रीज में ही गिल्ड होता है, ट्रेड यूनियन एटसेट्रा। ओके, और गिल्ड सोशलिज्म टेरिटोरियल डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता नहीं है। Equality of opportunity means तो an equal opportunity to become unequal. Okay, तो ये तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन था कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी का मतलब होता है कि आपको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले कि आप बाकी से बेहतर बन जाए, आप अनइक्वल बन जाए बाकी से। ओके, अब यहाँ पे इसको देखते हैं question number 68, the end of emergency led to the decline of election commission. क्या वाहियात बात है, इमरजेंसी जब एंड हुआ था तो उसके देखिए जब भी कोalition गवर्नमेंट होगा तब आपका इलेक्शन कमीशन का पावर बढ़ेगा। जब सरकार मजबूत होता है तो इलेक्शन कमीशन कमजोर हो जाता है। तो जब इमरजेंसी एंड हुआ था, जनता पार्टी का सरकार बना था, इलेक्शन कमीशन मजबूत हुआ था ना जी, तो ए तो होबे नहीं करेगा। तो ए जिसमें जिसमें काट दीजिए, गया गया गया, बाकी पढ़ने का भी जरूरत नहीं है। ऑप्शन आपका जो है वो 2 हो जाएगा, तो 68 का बी हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन है। ओके, बाकी हम ऑप्शन पढ़ भी नहीं रहे हैं। Can you have economic reform without first bringing about the reform in the social order? तो इकोनॉमिक रिफॉर्म को जो है आप जब तक आप सोशल रिफॉर्म नहीं कीजिएगा आप इकोनॉमिक रिफॉर्म को नहीं ला सकते हैं। तो इसके बारे में कौन बात कर सकता है इसके बारे में? ये भी देखिए क्वेश्चन है ना कि आप जानते होंगे तो इसको कर पाइएगा, वरना आप जो आप ज्योतिबा फुले भी समझ सकते हैं। ओके, इसमें सब उसी तरह से ऑप्शन दिया हुआ है, तो ये जानने पर निर्भर है। इसका आंसर दिया हुआ है आपका option number 1, B R Ambedkar. इसको सर्च करके देखना पड़ेगा। ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। मेरी वोलस्टोनक्राफ्ट का vindication of rights of women है, केट मिलेट का सेक्सुअल पॉलिटिक्स है, जर्मेन ग्रीगर का द फीमेल अनाउंस है, राइट। और जेंडर ट्रबल बच जाता है तो जूडिथ बटलर का होगा, तो मिलाइए इसको, 1 का हो जाएगा 3, तो 1 का 3 सबे में है। बी का टू, आ, वन हो जाएगा, बी का 1, तो बी का 1, तो बी का 1 है तो ई गया, ई गया, ये दोनों में से रहेगा। सी का हो जाएगा आपका 2, तो सी का हो जाएगा 2, डी का हो जाएगा 4, तो option number C is the answer. तो 70 का आपका सी हो जाएगा। ओके, अब 71 मानते हैं हम लोग। ये भी अगर आप देखिएगा ना तो ये क्वेश्चन आपका आसान क्वेश्चन है। ये शायद हम अभी यूजीसी नेट का बैच पढ़ा रहे हैं, उसमें हम अभी ये चीज़ पढ़ाए थे। शायद हम, आ, नेट वाले में भी, हम CUET PG वाले को बच्चा को भी बताए हैं। देखिए अभी क्रोएशिया ना अभी फिलहाल में ज्वाइन किया है यूरोपियन यूनियन को 2023 के आसपास में, समझ रहे हैं बात को। तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो गया कि आपको इतना पता करना है कि सबसे लास्ट कंट्री कौन बना यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करने वाला, वो क्रोएशिया बना, तो लास्ट में बी आएगा, तो ये आंसर हो जाएगा, बाकी उतना कोई नहीं याद करता है। तो ये भी अगर आपको करंट अफेयर्स पता होता तो आप इसका आंसर कर लेते। Okay, Plato stated that the state comes into the existence originating in the bare needs of the life and continuing the existence of the sake of the, uh, sake of the good life. ये अरिस्टोटल बोलता है, आई थिंक कि प्लेटो बोलता है।
सेकंड स्टेटमेंट तो सही है, the power which has authority over the man is the state, ये तो बी तो सही है, option number two. I think पहला वाला जो है ये आपका हो जाएगा। मेरे को एक मिनट का बस टाइम दीजिएगा, ओके, क्योंकि दोनों प्लेटो एरिस्टोटल दोनों ही जो है वो कम्युनिटी लाइफ को ही डिफेंस करते हैं, दोनों ही ये चीज जो है बोलते हैं, राइट। ऐसा नहीं है कि कोई एक व्यक्ति ऐसा बोलता है। अब इसमें जो है वो देखा जाएगा कि आंसर की में वो एग्जामिनर क्या सोच कर दिया है, क्योंकि बोलते तो दोनों ही है इसके बारे में देखा जाए तो। तो यहाँ पे थोड़ा सा देखना पड़ेगा, क्वेश्चन नंबर बहत्तर है ना, इसको हम थोड़ा सा रखते हैं होल्ड पे। अच्छा आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है जी। देखिए जुडिशियल रिव्यू के बारे में आर्टिकल ट्वेल्व स्टेट को डिफाइन करता है, तो जुडिशियल रिव्यू में तो तेरह नंबर आर्टिकल में है ना जी, तो रीजन तो गलत हो गया। अब ऐसा कौन सा ऑप्शन है जहां लिखा हुआ है कि रीजन गलत है आपका, तो एक ही ऑप्शन ही बचता है, तो ये सही हो जाएगा। ए ऐसे भी करेक्ट है, आप नहीं भी पढ़िएगा फिर भी वो सही है। ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन मैं मान के चलूंगा। तो judicial review is the process to restrain, बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पे अगर मैं देखूं तो ये है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, इसके बारे में भी मैंने पढ़ाया है। पहला तो आपको ऐसे ही पता चल रहा है, जो आपका सेवेंटी फोर है अगर आप देखिएगा तो इसका मिलाइए कि ऑप्शन नंबर बी का क्या दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी का वन। तो एंड ऑफ हिस्ट्री में क्या बोलता है फ्रांसिस फुकुयामा कि आपका जो लिबरल आइडियोलॉजी है वो थ्रम्प कर गया, तो बी का वन होगा। तो ये ऑप्शन गया, ये भी ऑप्शन, ये ऑप्शन रह जाएगा, यही दोनों में से कोई आंसर होगा, है ना। अब बाकी ऑप्शन में से कोई एक और पकड़ने का कोशिश कीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो ए का थ्री दो ठो में दिया हुआ है, राइट। तो मोस्टली क्या होता है केसेस में कि ए का थ्री अगर दो ठो में दिया हुआ है तो थ्री ही आंसर होता है, ओके। तो यहाँ पहले हम लोग देख लेते हैं। तो ए का है ये वुड्रो विल्सन का फोर्टीन पॉइंट प्रिंसिपल है, तो इसका थ्री ऑप्शन पढ़ेगा। General association of nation must be formed, तो एक जनरल एसोसिएशन का ही तो बात कर रहे थे ना Woodrow Wilson, League of Nation का, तो ये तो कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो ए का थ्री हो जाएगा, तो ए का थ्री और बी का वन होना चाहिए, यही ऑप्शन हो जाएगा। सी का टू आप पढ़िए, तो सी का अगर टू पढ़ेंगे हम तो कॉस्मोपॉलिटन जो मॉडल है डेमोक्रेसी का, ये भी मैंने आप सबको पढ़ा रखा था। तो इसमें रीजनल पार्लियामेंट या वर्ल्ड पार्लियामेंट हम लोग बनाने की बात करेंगे, और हम लोग जॉन आइकनबरी के बारे में पढ़े हैं, इसके बारे में भी मैंने पढ़ाया है कि किस तरह से लिबरल ऑर्डर जो है ये आपका कोलैप्स कर रहा है, राइट। तो इसका हो जाएगा आपका डी का फोर, तो ये ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर 75 है। During the first wave of democracy nearly 30 countries including the Germany get, देखिए ये आपका क्वेश्चन है आपका थ्री वेव्स ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन जो दिया है सैमुअल पी हंटिंगटन, उसमें उसमें मैंने बोला था कि जो सेकंड वेव है उसमें इंडिया जो है आज़ाद होता है, उसको याद रखने के लिए हम बोले थे आपको, सॉरी जो डेमोक्रेटाइज वाला बोले थे, राइट। तो फर्स्ट वेव का रिवर्सल हुआ था आपका जर्मनी और इटली में, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मुसोलिनी और हिटलर के टाइम में। और आपका जर्मनी जो है ये आपका इतने बीच में आप देखिएगा तो वीमर कॉन्स्टिट्यूशन ये सब लागू हुआ था, तो फर्स्ट वेव का डेट भी ठीक दिया हुआ है, और फर्स्ट वेव का अगर आप देखिएगा तो जर्मनी में डेमोक्रेटाइजेशन आया था। तो अगर आप देखिएगा तो 75 का दोनों ही स्टेटमेंट सही है, option number A. The steep decline in the population due to the underinvestment in the healthcare and education is known as the demographic disaster refers to. देखिए नॉर्वे तो, नॉर्वे में तो कभी हो नहीं सकता है, स्कैंडिनेवियन कंट्री में, जर्मनी में भी नहीं है ऐसा चीज। ऑप्शन हो सकता है तो सेंट्रल एशियन स्टेट या तो रशिया। अब इसके बारे में मैं आज सर्च कर रहा था, मुझे दोनों में ही दिखा रहा था कुछ ऐसे सेंट्रल एशियन कंट्री। देखिए सेंट्रल एशियन कंट्रीज अभी बेहतर कर रहे हैं। इसका आंसर की मैंने देखा जब मैं क्वेश्चन एनालाइज कर रहा था, रशिया दिया हुआ है, तो रशिया दिया हुआ है ना, तो रशिया में भी ऐसा हुआ है अभी कि अंडर इन्वेस्टमेंट हुआ है हेल्थ केयर और एडुकेशन में, जिससे आपका डेमोग्राफिक डिजास्टर जो है वो देखने को मिलता है। तो इसमें तो आंसर की के साथ ही जाना पड़ेगा, वो क्या कहता है, मुझे नहीं लगता कि चैलेंज करने के बाद वो ठीक करेगा। तो इसका आंसर यही लेकर चलिए 74 का। अब यहाँ पे देखिए स्ट्रक्चर ऑफ एन जो एनार्की है, डिसेंट्रलाइज्ड स्ट्रक्चर ऑफ एनार्की की कौन बात करता है, तो सबसे पहले स्ट्रक्चरल रियलिज्म से कौन जुड़ा हुआ है, राइट। इस चीज को अगर आप देखिएगा, और डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में, तो डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में अगर आप देखिएगा, देखिए थॉमस शेलिंग तो स्ट्रैटेजिक रियलिज्म से जुड़ा हुआ है, तो ये तो होगा नहीं। थॉमस शेलिंग गेम थ्योरी से भी जुड़ा हुआ है, प्रिजनर्स डायलेमा ये सब जो है ये आईआर में लेकर आता है, तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद आप हैंस जे मॉर्गनथाउ भी नहीं होगा, ये ह्यूमन नेचर पर ज्यादा बेस्ड है, तो डिसेंट्रलाइज्ड स्ट्रक्चर का क्यों बात करेगा जो ह्यूमन नेचर को सपोर्ट करता है। अब यहाँ पे केनिथ वाल्ट्ज जो है, केनिथ वाल्ट्ज भी बात करते हैं स्ट्रक्चर के बारे में, और जॉन मेरसाइमर भी। लेकिन जॉन मेरसाइमर का जो आपका बुक है tragedy of great power politics, तो ये देखिएगा, तो ये मेनली आपका राइज ऑफ चाइना पर लिखा हुआ है। ओके, तो राइज ऑफ चाइना पे लिखा हुआ है, तो ये आपका जो डिसेंट्रलाइज्ड स्ट्रक्चर है एनार्की का, उसके बारे में क्यों बात करेंगे, तो इसका आंसर केनिथ वाल्ट्ज हो जाएगा। इनको फादर ऑफ स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी कहा जाता है।
आसान सा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट किसने दिया हेजेमनी का, तो क्वेश्चन नंबर 78 ग्रामसी है, इससे आसान क्या ही पूछेगा। 78 क्वेश्चन आप देखिएगा तो 78 क्वेश्चन का हो जाएगा ग्रामसी आंसर में। ओके, फिर उसके बाद 79 नंबर क्वेश्चन, हम्म, 79 नंबर क्वेश्चन अगर हम देखें तो होगा, ये भी देखिए बहुत आसान है। कॉकस, ब्रांच, सेल, मिलिशिया तो मॉरिस डुवर्जर देता है ना जी, तो ये तो होबे नहीं करेगा। तो असर्शन रीजन में अगर आर ही गलत हो गया तो ऐसा एक ही ना ऑप्शन रहता है जी, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि एक ही ऑप्शन ही है, मतलब जिसमें आर गलत है, राइट। तो आर गलत है तो एक ही ऑप्शन ही है जहाँ आर गलत है, तो वही आंसर हो गया। अगर ये आपको नहीं भी पता है तो भी आप आंसर कर पाएंगे। तो कितना आसान सा क्वेश्चन था। Gandhi supported the Panchayati Raj institution for better administration, ठीक बात है। Ambedkar condemned the panchayats as a repressive and and oppressive institution, बिल्कुल सही बात है, मानते थे कि कास्टिज्म प्रमोट होगा। लेकिन दोनों में क्या रिलेशन है, दोनों में रिलेशन क्या है? Because लगाने से गांधी जी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को इसलिए सपोर्ट करते थे because, because क्योंकि अंबेडकर जी उसको कंडेम्ड करते थे, ऐसा बात है। तो ऐसा कैसे होगा? दोनों इंडिविजुअली करेक्ट है पर दोनों में तुक नहीं बैठ, बैठ बैठ रहा। आप, आप because लगा के पढ़िए, नहीं तुक बैठेगा आपको, तो इसका आंसर 2 हो जाएगा। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन मैं मान के चलूंगा। अब यहाँ पे ये स्टेटमेंट जो है ये बड़ा फेमस स्टेटमेंट है मॉरल एंड इंटेलेक्चुअल वर्चू के बारे में। तो वर्चू के बारे में जो है ये आपका निकोमेनियन एथिक्स में बात करते हैं अरिस्टोटल जो है ह्यूमन वर्चू के बारे में। तो मॉरल एंड इंटेलेक्चुअल वर्चू के बारे में हम बात किया हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका निकोमेनियन एथिक्स। ओके, तो इसका 4 हो जाएगा। फिर उसके बाद हम देखते हैं 82, popular democracy is a form of indirect democracy. Popular democracy indirect democracy तो होता ही नहीं है भाई साहब, पॉपुलर डेमोक्रेसी तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी होता है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। पॉपुलर डेमोक्रेसी इसलिए हम लोग लागू करते हैं ताकि वहां हम मान के चलते हैं कि पूरे, अ, जो लोग हैं उनका इंटरेस्ट एक ही है, अलग-अलग वो नहीं है, दे आर नॉट डिफरेंट. वो जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर बटे नहीं है। यहाँ पे पूछ रहा है कि पॉपुलर डेमोक्रेसी क्या ये अज्यूम करके चलता है कि फ्रैक्शनल और सेक्शन, जो फ्रैक्शनल और सेक्शनल डिवीजन होता है, तो ऐसा भी अज्यूम करके नहीं चलता है, तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत है इसका। तो both statement 1 and 2 are false. तो ये भी मैं इजी क्वेश्चन ही मान के चलूंगा, ये भी टफ नहीं है। अब आप बोलिएगा ये पढ़ाया नहीं गया था, तो पढ़ाएगा कौन आपको? ये कॉमन सेंस है ना जी। आप पॉपुलर डेमोक्रेसी के बारे में जानते थे ना, आप रूसो के डायरेक्ट डेमोक्रेसी से आप उसको आप कंपेयर कर सकते थे। पॉपुलर डेमोक्रेसी या आपका पॉपुलर सोवरेनिटी के बारे में बात करता है रूसो, तो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, नहीं ना सपोर्ट करता है।
अब यहाँ पे देखिए, not the part of green ideology, green ideology का कौन सा पार्ट नहीं है, तो होलिज्म है, इकोलॉजी है, सस्टेनेबिलिटी भी पार्ट है, तो इसका होगा from being to having. Okay, ये पार्ट नहीं है, राइट, तो इसका आंसर हो जाएगा टू, एटी थ्री का। फिर 84 का देखते हैं चल के। इतना बार हम ये क्वेश्चन पढ़ाए हैं, बहुत बार। इनफैक्ट एक हम डेमो लेक्चर 2023 के CUET PG बैच का हम अपलोड करके रखे थे, जिसमें जॉन रॉल्स पढ़ाए हुए हैं, उसमें भी हम बताए थे कि चार्ल्स ब्लिट्ज जो आपका पूछता है क्वेश्चन जॉन रॉल्स से कि क्या आपका ये जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है, क्या ये इंटरनेशनल लेवल पर भी एप्लीकेबल होगा, तो इसका ये आंसर करते हैं द लॉज ऑफ पीपल नाम के बुक में, और वो उसमें साफ-साफ मना कर देते हैं कि वो आपका एप्लीकेबल नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर सोसाइटी के लिए है। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था। उसके बाद इसको हम लोग देखते हैं, देखिए गलत छांटने का कोशिश कीजिए ऐसा क्वेश्चन में। ओके, देखिए गलत कौन सा है और वहां से फिर उसको हटाते जाइए। पहला क्वेश्चन है institutional analysis examine the functioning of relation between the institutions in a given movement. तो ए ए ए ए ऑप्शन है, तो तीन में ए है, तो इसका सही होने का चांस ज्यादा है। ओके, इसको अभी रहने देते हैं, आगे बढ़ते हैं। New institutionalism is the revival of institutionalism that looks how the institutional shape the decision and definite interest. तो ये सही बात है, और आप देखिएगा ये आपका, अगर आप देखिएगा तो ये आपका सही बात जो है बोला गया है। तो बी तो जरूर होने वाला है, बी नहीं होगा इसका सवाल ही पैदा नहीं होता है। न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म में मैंने आपको बताया था कि इंस्टीट्यूशन कैसे डिसीजन शेप करते हैं, सोसाइटी को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, इसके बारे में है। तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता है, है ना, राइट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Behavioural approaches focuses on constitution, institution and organisational charts. एकदम गलत बात है। बिहेवियरल अप्रोच जो है ये सोसाइटी के बिहेवियर को ना देखेगा, इंस्टीट्यूशन के अगेंस्ट में ही ना आया था जी बिहेवियरल अप्रोच। ये तो कॉमन सेंस का बात है ना, ये पढ़ाया हुआ है ना क्लास में। तो ये बोलना कि सी आपका सही हो गए तो गलत बात हो जाएगा, तो सी तो एकदम गलत है, जहां जहां सी है काट दीजिए, ये भी नहीं हो सकता है, राइट। तो आंसर हो सकता है या तो ये वाला या तो ये वाला। अब आगे पढ़ते हैं। Structuralism examine the relationship among the parts rather than the parts themselves. तो यहाँ भी डी है, यहाँ भी डी है, तो ये तो सही ऑप्शन होगा, राइट। अब आगे देख लेते हैं रैशनल चॉइस अप्रोच, इसके बारे में भी हम क्लास में पढ़ाए हैं। रैशनल चॉइस अप्रोच जो है ये क्या स्टैटि-, क्या स्टैटिस्टिकल जनरलाइजेशन पर फोकस करता है? रैशनल चॉइस अप्रोच फोकस करता है कि एक इंडिविजुअल डिसीजन लेगा अपने इंटरेस्ट को ध्यान में रख के, तो अपने इंटरेस्ट को रख के ना ध्यान में डिसीजन लेगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट को ध्यान में नहीं रखेगा, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, तो ई वाला भी गलत हो गया, तो बच कौन गया, बच गया वन, तो वन बच गया तो वन आपका सही आंसर हो जाएगा। ये होता है सही तरीका क्वेश्चन सॉल्व करने का, ऐसे नहीं कि कुछ भी ऐसे देख के मार दिए। ये आपका बहुत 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 आपका इजी सा क्वेश्चन आप देखिएगा तो है। स्टेट नेचुरल नेसेसिटी है, ऐसा कौन बात करता है? ऐसा एरिस्टोटल बात करता है, कौटिल्य बात करते हैं, जो ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट देता है। स्टेट के बारे में आप देखिएगा तो देखिए greatest good of greatest number और maximum happiness of maximum number तो एक ही बात है। यूटिलिटेरियनिज्म लिबरलिज्म का पार्ट है, तो जो गवर्नमेंट है नेसेसरी इवल है, जेरेमी बेंथम कहते ही हैं। उसके बाद आप देखिएगा जेरेमी बेंथम यूटिलिटेरियन है, तो क्यों बोलेंगे स्टेट क्यों रहना चाहिए? मैंने समझाया था क्लास में, स्टेट इसलिए रहना चाहिए क्योंकि उसकी यूटिलिटी है, उसका इस्तेमाल है, ऐसा नहीं कि स्टेट नेचुरल है तो उसको रख लेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन था। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 87, तो क्वेश्चन नंबर 87 में कमिटी ऑफ एस्टिमेट्स में 30 के आसपास में लोग रहता है, इसमें सब लोकसभा का ही मेंबर रहता है, इसमें 22 रहता है, 15 प्लस 7 का कॉम्पोजिशन रहता है, तो सबसे ज्यादा इसी में मेंबर रहता है कमिटी ऑन एस्टिमेट्स में। ओके, ये जो है ये आपका सेलेक्ट कमिटी है, सेलेक्ट कमिटी जहां सिर्फ एक ही हाउस से मेंबर होते हैं। ज्वाइंट कमिटी जिसको ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जेपीसी कहते हैं, उसमें दोनों हाउस से मेंबर रहते हैं। तो ये आपका पैक जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, इसमें इतने लोकसभा के हैं और इतने हैं राज्यसभा के, तो ये तो आपका जेपीसी है। Which one of the following regional party does not have a regional ethnic character? तो कौन से रीजनल पार्टी के पास रीजनल एथनिक कैरेक्टर नहीं है? अब तो रीजनल पार्टी रहा नहीं, अब नेशनल पार्टी आप बन गया है, बट आपके पास कोई भी रीजनल कैरेक्टर है नहीं। ओके, तो ऐसा मत सोचिएगा कि ये क्वेश्चन ड्रॉप कर देगा कि नहीं आम आदमी पार्टी तो नेशनल पार्टी है, रीजनल पार्टी में कैसे लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं है। हम्म, इसको देखते हैं क्वेश्चन नंबर 89 को। Robert Nozick illustrated the negative liberty in his writing. Robert Nozick neo classical, sorry हाँ, रॉबर्ट नॉजिक जो है नियो लिबरलिज्म से बिलोंग करता है, जो क्लासिकल लिबरलिज्म का रिवाइवल है, तो वो नेगेटिव लिबर्टी को सपोर्ट करेगा, कॉमन सेंस का बात है। Because according to Robert Nozick the primary threat to the liberty is the imposition of the obligation to one has not consented. क्योंकि पॉजिटिव लिबर्टी में होता क्या है, अगर हम स्टेट को ज्यादा पावर दे देंगे तो स्टेट हमें उन बातों को भी मानने के लिए कहेगा जिसकी हमने उस, उसको आज्ञा नहीं दी है। तो दोनों ही इसमें सही है। ये भी इजी क्वेश्चन है, ये टफ मैं नहीं मान के चलूंगा इसको। ये क्वेश्चन को हम देखते हैं, तो ये क्वेश्चन को देखिए, मिक्स्ड मेंबर प्रोपोर्शनल जो है ये आपका जर्मनी में चलता है।
ये आपका बड़ा फेमस है, ये मैंने क्लास में भी बताया होगा, जर्मनी और न्यूजीलैंड में ये दोनों में चलता है। तो इसमें अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर 90 में, तो क्वेश्चन नंबर 90 में सबसे पहला बात तो हो जाएगा कि सी का टू हो जाएगा, तो सी का टू हो जाएगा तो इसको तो काटे दीजिए। अब है लिस्ट सिस्टम के बारे में और सिंगल मेंबर जो है प्लुरलिटी के बारे में दिया हुआ है। तो अगर सबसे पहले हम सिंगल मेंबर प्लुरलिटी जो है बात करें तो वो कनाडा में चलता है। सिंगल मेंबर मतलब फर्स्ट पास्ट द पोस्ट जो हमारे यहाँ है, ओके, तो ये कनाडा हो जाएगा, तो फोर हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, ए होगा, बी का वन बता ही दिए, सी का टू हो जाएगा, और नहीं बी का वन नहीं बताया है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट कहाँ चलता है, तो आयरलैंड में चलता है। और लिस्ट सिस्टम जो है ये साउथ अफ्रीका में है, ये भी काफ़ी फेमस है, तो डी का थ्री हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन मैं मान सकता हूँ टफ है क्योंकि इसमें ऑप्शन थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो ये आपसे गलत होने का चांस है, मैं इस चीज़ को एक्नॉलेज करूंगा। ये क्वेश्चन देखिए आसान था, गलत छांटना है, सही तो छांटना ही नहीं है, सही तो कभी नहीं छांटना है। देखिए, institutional liberals claim that in international institution help to promote cooperation state, ये सही बात है। Extent of institutionalization can be measured by depth and scope, ये अगर मान लीजिए आपको नहीं पता होगा, इसको रहने देते हैं अभी। A high level of institutionalization reduces the destabilizing effect of the, बिल्कुल सही बात है, अगर ज़्यादा इंस्टीट्यूशनलाइजेशन होगा तो जो डीस्टेबलाइजेशन, जो डिस डीस्टेबलाइजिंग इफेक्ट है एनार्की का वो कम होता जाएगा, तो ये भी सही बात है। ओके, उसके बाद अगला पढ़ते हैं। Role of institution lies in strengthening the international agreement, तो बिल्कुल सही बात, इंस्टीट्यूशंस जो मजबूत होता है उससे आपका इंटरनेशनल जो एग्रीमेंट है वो स्ट्रेंथन होता है। अब आगे लिखा हुआ है institution however can not make the lack of trust between the state, make up the lack of trust. Lack of trust कम कर सकता है ना, can make up, can make up, तो ई तो होगा नहीं, तो ई जहां जहां है काट दीजिए, इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए। इतना तो जरूर पता है आपको कि ऑप्शन या तो ए होगा या तो थ्री होगा। अब ए और सी में से आपको चुनना पड़ेगा, वन या थ्री में से। वन और थ्री में से आप देखिएगा तो वन और थ्री में से अब इसमें कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, राइट। तो इसमें कंफ्यूजन होगा तो आप देखिएगा इंस्टीट्यूशनलाइजेशन जो है उसको कैसे हम लोग मेजर करते हैं, तो डेप्थ और स्कोप से, राइट, उसको उसी तरह से मेजर किया जाता है। तो फिर भी अगर आप दो छांट लेते तो अगर आप तुक्का भी लगाते तो आपका ज़्यादा चांस था सही होने का।
अब यहाँ पे ये हम अपने क्लास में बता रखे हैं, निगेशन ऑफ निगेशन सही है, increase of quality leads to quantitative change, हमने बताया था कि क्वांटिटी से क्वालिटेटिव चेंज आता है। ओके, तो ये जो है this is not the feature, तो यही आंसर हो जाएगा, this is the correct answer. तो बानवे का जो है बी हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था ये, क्लास का है ये पढ़ाया हुआ। अब इसको ऑर्डर में लगाने बोल रहा है, इक्वालिटी वाला है सबसे पहले यही आता है चौदह से अठारह तक, फिर ये आता है उन्नीस से बाईस तक, फिर कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है heart and soul thirty two, writ jurisdiction, right to life और पर्सनल लिबर्टी है इसमें, राइट। तो ट्वेंटी वन आर्टिकल में भी राइट टू लाइफ आपको देखने को मिल जाएगा एंड पर्सनल लिबर्टी। ओके, तो इस तरह से है, अरेंज कीजिए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। तो डी से शुरू कीजिएगा, डी के बाद फिर सी आएगा, है ना जी, डी के बाद सी आएगा। चलिए दो ऑप्शन मिल रहा है तो ये दोनों तो गया। फिर क्या आना चाहिए, डी के बाद सी आना चाहिए, ये ए सबसे लास्ट में होगा तो ये ऑप्शन हो जाएगा, है ना, ए सबसे लास्ट में होगा, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी जो है सबसे लास्ट में दिया हुआ है, तो ये भी आपका बहुत इजी क्वेश्चन है। अब आगे देखते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन में मुझे डाउट था। Okay, 94 question, legal equality does not guarantee the equality of treatment by law. अच्छा, इसको थोड़ा सा होल्ड पे हम लोग रखते हैं। Legal equality contradicts the rule of law, बिल्कुल गलत बात है, लीगल इक्वालिटी कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता है। तो जहां जहां बी है काट दीजिए, जा बी तो दे भी नहीं किया है तो ये लिखा का था। Legal equality is prominent characteristic of the civil society, ये सही दिया हुआ है, तो जहां पे सी नहीं है उसको काट दीजिए, तो ये गया। आगे पढ़ते हैं, legal equality does not abolish the special privileges, ये अबोलिश करता है तब तो लीगल इक्वालिटी है, सबको इक्वालिटी दिया जाएगा ना, तो डी जो है गलत है, तो जहां जहां डी है उसको काट दीजिए। अच्छा, तो डी भी तो एक ही जगह दिया हुआ था। Legal equality can not be the basis, legal equality can not be the basis for the contracts based on relations. तो लीगल इक्वालिटी से तो हम लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं ना, तो ई जो है ई भी गलत दिया हुआ है, अगर आप देखिएगा तो ई भी गलत दिया हुआ है आपका, तो ई भी काट देते हैं हम लोग ऑप्शन से। तो ई भी अगर हम लोग काट देते हैं तो डी, ई हम लोग अगर काट दीजिएगा तो ई भी गया, ये भी जाएगा, तो ए एंड सी, तो ए जो है और सी, तो सी तो सही है देखिए, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है legal equality does not guarantee the equality of treatment by law, ये गलत बात है, ये क्वेश्चन ड्रॉप होगा, इसमें कोई भी सही ऑप्शन नहीं दिया हुआ है।
When the President of India addresses a joint sitting of Parliament, who preside over the session? आप देखिए अभी ही द्रौपदी मुर्मू ने, देखिए ज्वाइंट सिटिंग पार्लियामेंट को प्रेसिडेंट कब एड्रेस करता है? जब हर एक साल नया सेशन शुरू होता है उस टाइम में, या तो फिर जनरल इलेक्शन के बाद। तो उसमें आप देखिएगा अभी ही द्रौपदी मुर्मू जी ने किया है, हमारी प्रेसिडेंट साहिबा ने, उस समय सामने आपको दिखेंगे बैठे हुए ओम बिरला। तो जब उसको कोई प्रिसाइड ही नहीं कर रहा है तो उनको ताली बजाने के लिए रखे हैं, ओम बिरला को नहीं बैठना चाहिए था वहां पे, राइट। तो यहाँ पे आंसर दिया है no one presides over the session, जो आपका आंसर की है, लेकिन ये गलत बात है। स्पीकर जो है लोकसभा का वो प्रिसाइड करता है, क्योंकि अगर प्रेसिडेंट कुछ बोल रहा है, स्पीच दे रहा है, तो हो सकता है कि कोई इसमें खलल डालने की कोशिश करे, अपोजिशन पार्टी वाला, उसको डांटना होगा, समझाना होगा, मैनेज करना होगा, तो कोई तो रहना चाहिए ना जी, कि नहीं रहना चाहिए। तो इसीलिए स्पीकर ऑफ लोकसभा होगा। इनफैक्ट मैं एक वीडियो लिंक में आपको दे दूंगा जहां द्रौपदी मुर्मू स्पीच दे रही हैं और वहां ओम बिरला बैठे हुए हैं सामने, तो वहां पे वो प्रिसाइड ही ना कर रहे हैं एक तरह से, तो ये गलत है। 95 होगा इसका, वन, वन होगा। ओके, ये आसान सा क्वेश्चन है। 96 का अगर हम लोग देखें तो 96 का forty six constitution, sorry, forty second constitutional amendment act होगा 1976 वाला, जिस समय जो इमरजेंसी ये सब लगा था और जिस समय इंदिरा गांधी ने एक साल से बढ़ा दिया था टेन्योर। उसके बाद हम अगला देखते हैं। देखिए अगला खाली छांटिएगा ना तो आपको सब सही मिल जाएगा, खाली छांटना है आपको। हम्म, यहाँ दिखा हुआ है the president conduct the oath of the governor. क्या प्रेसिडेंट ओथ करता है गवर्नर का? नहीं, कौन करता है? चीफ जस्टिस ऑफ जो स्टेट रहता है वो, तो सी तो गलत है, बाकी सब रहने देते हैं ना, सी खाली काटते हैं, कटा कटा कटा, बाकी हमको पढ़ने का भी जरूरत नहीं है। 4 आंसर हो गया, ऐसे आंसर करते हैं। अब बाकी जो लिखा हुआ है बाद में नॉलेज गेन करते रहेगा एग्जाम में, ये सही तरीका था क्वेश्चन सॉल्व करने का। बाकी नॉलेज प्राप्त करते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, वो सब बेवकूफ़ी है, टाइम भी बचाना है। Which one of the following did the B R Ambedkar identify as critics of social reform in India? Critics of social reform. देखिए वो पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स को ज़्यादा महत्व देते नहीं थे, क्योंकि उनका मानना था कि पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स तभी कामयाब होंगे जब सोशल रिफॉर्म पहले होगा, राइट। तो पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स, तो 98 नंबर क्वेश्चन है, तो पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स तो जरूर होगा ऑप्शन में, ठीक है ना। गया गया, ये दोनों में से एक होगा। अब सोशलिस्ट और एनार्किस्ट, तो देखिए देखा जाए ना तो जो आपके जॉन डेवी हैं, जॉन डेवी आपके प्रोफेसर थे बी आर अंबेडकर जी के। जॉन डेवी जो है ना उनका सोशल डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है, और इनका भी सोशल डेमोक्रेसी जो है ना वो ब्लेंड है सोशलिज्म और लिबरलिज्म का। तो वो सोशलिस्ट भी नहीं थे अंबेडकर जी। अंबेडकर जी जो थे बाबा साहब, वो दोनों ही चीजों का ब्लेंड एक तरह से बनाना चाहते थे, लिबरलिज्म और सोशलिज्म। तो आप देखिएगा तो वो सोशलिस्ट को भी क्रिटिसाइज करते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका थ्री। ओके, इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट है बट यही होना चाहिए, आंसर की भी यही है। ये तो देखिए, ये तो रटने वाला क्वेश्चन है। अभी मैंने चार पाँच दिन पहले यूजीसी नेट वाला को ये सब पढ़ाया है कि एशियान का सबसे पहला मीटिंग कहाँ पे हुआ था, तो बाली इंडोनेशिया में हुआ था। मैंने ये अपने CUET PG बैच में ये फैक्ट नहीं बताया था, अफसोस, वरना आप लोग का भी करेक्ट होता। हंड्रेड नंबर, ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत चालीस में, पार्टिसिपेशन जो है वर्कर का मैनेजमेंट में इसको ऐड किया था बाद में। प्रोटेक्शन ऑफ मॉन्यूमेंट जो है ये फोर्टी नाइन में है। सेपरेशन एग्जीक्यूटिव और जो जुडिशरी का है ये फिफ्टी में है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो ए का है आपका दो, तो ए का दो, तो ये और ये गया। बी का है चार, तो बी का चार, अच्छा दोनों में है। सी का है एक, तो सी का एक हो गया, और डी का तीन हो गया। तो option number A is the correct answer. तो आप देखिएगा ना तो इसमें बहुत सारा क्वेश्चन आप बना सकते थे, बहुत सारा क्वेश्चन आप बना सकते थे, आपको हेल्प हुआ होगा इससे, राइट। ऐसा नहीं है कि पांच क्वेश्चन ड्रॉप होगा। देखिए पांच क्वेश्चन हम लोग भी जब यूजीसी नेट का जब पेपर को एनालाइज करते हैं ना, तो अंदर से लगता है कि पांच क्वेश्चन सात क्वेश्चन ड्रॉप कर देगा। अरे ऐसा नहीं करता है, ऐसा करेगा ना तो साख पे सवाल है एनटीए का, वहां एक्सपर्ट लोग बैठ के क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं मेरे भाई, थेथराई कर देगा लेकिन नहीं करेगा ड्रॉप दो तीन क्वेश्चन से ज्यादा। क्योंकि क्यों करेगा वो, आप समझ रहे हैं बात। उस पर एक सवालिया निशान खड़ा होगा कि इतने बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं तुम्हारे पास और तुम ऐसी गलती कर रहे हो एक्सपर्ट्स रहने के बावजूद, तो ये अपने आप में ही कितना दुर्भाग्यपूर्ण है। तो ये मेन मैटर होता है। ओके, तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। कट ऑफ जो है अगले क्लास में डिस्कस करते हैं और थोड़ा सा आइडिया ले लेते हैं, उसके बाद कट ऑफ के बारे में दो तीन दिन के बाद एक लेक्चर बनाएंगे। वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा, बहुत मुश्किल से टाइम निकाल के आप लोगों के लिए वीडियो बनाए हैं। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो।